नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है gk sansar पे। आज हम सब उत्तर प्रदेश स्पेशल GK देखेंगे और इस टॉपिक के अंतर्गत हम सब उत्तर प्रदेश की कृषि एवं पशुपालन से संबंधित 25 क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके आगामी सभी यूपी से रिलेटेड परीक्षाओं में काफ़ी हेल्प करेंगी। तो आप खुद से इन 25 क्वेश्चंस को भी आंसर करने की कोशिश कीजिएगा और देखिए कि क्या आप इन प्रश्नों के आप जवाब जो है इजीली कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। तो बहुत ध्यान से क्वेश्चन को देखने के बाद आप आंसर कीजिएगा और आंसर जब मैं बताऊं तो अपने आंसर को मैच करके देखिएगा कितने आपके सही हो रहे हैं। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ और हम पहले क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन कौन सा है? देखिए, पहला क्वेश्चन बहुत आसान है कि भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादन करने वाला जो राज्य है वह कौन सा है। देखिए, अगर अभी आपको पता है कि उत्तर प्रदेश स्पेशल GK हम लोग कर रहे हैं तो यूपी से रिलेटेड है, लेकिन यहाँ पे अगर आपको नहीं पूछा जाए, यूपी नहीं दिया जाए, तो उसके बारे में आपको यहाँ पे थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती है कि पंजाब होगा या उत्तर प्रदेश होगा। तो आपको पता है कि हमारे देश में जो सबसे ज़्यादा गेहूं का उत्पादन होता है वह राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश है, है ना। भारत का सबसे ज़्यादा जो गेहूं का उत्पादन होता है वह उत्तर प्रदेश में होता है। ठीक है, चलिए, आई थिंक आप लोगों ने सही आंसर दिया होगा यहाँ पे। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कहता है कि उत्तर प्रदेश राज्य में उगाई जाने वाली कौन सी फसल का उपयोग आजकल शरबत, स्टार्च एवं ग्लूकोज बनाने में किया जाता है? उत्तर प्रदेश में कौन सी वह फसल उगाई जा रही है जिससे शरबत, स्टार्च और ग्लूकोज बनाने में इसका यूज हो रहा है? मक्का, जौ, बाजरा या चना। तो इसका जो सही जवाब रहेगा आप लोग गेस कीजिए, सही आंसर यहाँ पर रहेगा ऑप्शन ए। ठीक है, मक्का। मक्का जो है यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या तीन पे। तीन नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, निम्नलिखित में से किसके उत्पादन में उत्तर प्रदेश का जो स्थान है भारत में पहला है, यानी कि प्रथम स्थान पे आता है। गन्ना में आता है, कपास में आता है, चावल में आता है या फिर चीनी में आता है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा? गन्ना में। ठीक है, और याद रखिएगा गन्ना शोध संस्थान कहाँ है? कहाँ है? ये आपका लखनऊ में, उत्तर प्रदेश में। ठीक है, गन्ना शोध संस्थान कहाँ है? आपका लखनऊ में है। और वही अगर आपसे पूछा जाए कि गन्ना प्रजनन संस्थान कहाँ पे है, तो ये आपका कोयम्बटूर तमिलनाडु में है, हमने आपको बताया भी है, है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। मूंगफली की कृषि किस प्रकार की भूमि पर की जाती है? मूंगफली जो होता है इसकी कृषि जो होती है, खेती जो होती है, वह किस प्रकार की भूमि पर की जाती है? शुष्क, पथरीली भूमि, नवीन जलोढ़ या फिर प्राचीन जलोढ़। कौन सी भूमि हो, कौन सी मिट्टी पर मूंगफली की खेती की जाती है?
तो आई थिंक आप लोगों ने यहाँ पे आंसर गेस कर लिया है। सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका शुष्क। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पांच पे, उत्तर प्रदेश राज्य के किस जिले में अफीम की खेती सर्वाधिक होती है? देखिए उत्तर प्रदेश में अफीम की खेती होती है, आपको पता है अफीम क्या है, एक नशे का है ना पौधा है, इससे नशा होता है और ये बहुत महंगा बिकता है, इसलिए लोग इसको चोरी छुपे करते हैं, है ना। प्रशासन के नज़रों में धूल झोंक कर इसको किया जाता है क्योंकि इस हमारे देश में इसको बैन किया गया। लेकिन उत्तर प्रदेश में जो सबसे ज़्यादा अफीम की खेती होती है वो कहाँ पे होती है? वो होता है आपका बाराबंकी में। बाराबंकी में सबसे ज़्यादा अफीम की खेती यूपी में होती है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है सभी आपकी। प्रश्न संख्या छः देखिए, उत्तर प्रदेश राज्य के किस क्षेत्र में कपास की खेती की जाती है? देखिए आपको पता है कि कपास की खेती जो होती है इसके लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है। ठीक है, काली मिट्टी उपयुक्त होती है और सबसे ज़्यादा जो कपास की जो खेती होती है महाराष्ट्र और गुजरात में होती है। ये दोनों जगह पे होता है क्योंकि यहाँ पे काली मिट्टी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। लेकिन यहाँ पे उत्तर प्रदेश में पूछा गया है तो कौन से क्षेत्र में सर्वाधिक कपास की खेती होती है? गंगा, यमुना दोआब पे, रुहेलखंड, बुंदेलखंड या सभी। तो देखिए अगर उत्तर प्रदेश की दृष्टि से हम देखते हैं तो कपास की खेती गंगा, यमुना दोआब पे भी होती है, रुहेलखंड पे भी होती है और बुंदेलखंड। तो यानी ये सभी यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, ये सभी आपका सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कहता है प्रश्न संख्या सात, उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में निम्न में से कौन सी फसल बहुतायत मात्रा में उगाई जाती है, यानी कि बहुत अधिक मात्रा में उगाई जाती है? तंबाकू, अलसी, अलसी को हम लोग तीसी बोलते हैं ना, अलसी, जूट, मूंगफली। तो कौन सी बहुतायत फसल के तौर पे उगाई जाती है उत्तर प्रदेश के तराई के क्षेत्र में? तो वो फसल है जूट। ठीक है, जूट। और हमने कल देखा था कि जूट और रेशे शोध संस्थान कहाँ पे है? आपका बैरकपुर, पश्चिम बंगाल में। देखा था कल हम लोगों ने ना पिछली वीडियो में, तो यहाँ पे आपको याद भी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या आठ पे। प्रश्न संख्या आठ क्या कहता है? देखिए बहुत ध्यान से क्वेश्चन को देखिएगा, ये बहुत अच्छा प्रश्न है क्योंकि इसको पीसीएस में भी आपको पूछा जा सकता है इस तरह के क्वेश्चंस। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए पहला कहता है कि रटौल आम का उत्पादन सहारनपुर एवं मेरठ जिलों में होता है। दूसरा कहता है कि लंगड़ा आम मुख्यतः वाराणसी जिले में उत्पादित होता है। तीसरा कहता है कि उत्तर प्रदेश में उत्पादित आम को अन्य प्रदेशों में नवाब आम के नाम से जाना जाता है। और चौथा यहाँ पे जो स्टेटमेंट है वो है अमरूद प्रशिक्षण एवं प्रयोग केंद्र इलाहाबाद में तथा आम प्रशिक्षण एवं प्रयोग केंद्र लखनऊ में कार्यरत है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि सही क्या होगा।
तो देखिए यहाँ पे रटौल आम का उत्पादन सहारनपुर और मेरठ में होता है, तो बिल्कुल सही है। लंगड़ा आम मुख्यतः वाराणसी जिले में उत्पादित होता है, ये भी बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश में जो उत्पादित आम है उसको अन्य प्रदेशों में नवाब आम कहा जाता है, क्योंकि आपको पता है यूपी को नवाबों का शहर कहा जाता है, किसको? लखनऊ को, है ना। और इसी लिए यहाँ का जो आम है उत्तर प्रदेश का, उसको नवाबों का आम कहा जाता है, नवाब आम कहा जाता है। वहीं अगर देखिए अमरूद प्रशिक्षण एवं प्रयोग केंद्र इलाहाबाद, जो कि प्रयागराज के तौर पर भी जाना जाता है, आम प्रशिक्षण केंद्र जो है ये आपका लखनऊ में है, तो ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे जो सभी ऑप्शंस जो है सही है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका करेक्ट रहेगा, ठीक है, करेक्ट यहाँ पे रहेगा। चलिए प्रश्न संख्या नौ देखते हैं। नौ देखिए क्या कह रहा है, निम्न में से किस वर्ष में उत्तर प्रदेश में कृषि उद्योग एवं कृषि निर्यात प्रोत्साहन विभाग की स्थापना की गई? वह कौन सा वर्ष है जिस वर्ष के अंतर्गत उत्तर प्रदेश में कृषि उद्योग और कृषि निर्यात प्रोत्साहन विभाग की स्थापना की गई थी? तो आई थिंक आप लोगों ने गेस किया होगा, ये वर्ष है उन्नीस सौ निन्यानवे। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन है? डी, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या दस की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दस देखिए क्या कर रहा है, भारत में सर्वाधिक पशुधन वाला राज्य कौन सा है? देखिए यहाँ पे जब हम लोग यूपी की बात कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे अगर आपसे इस तरह से पूछ लिया है तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन हम लोगों ने पहले ही पढ़ा है कि UP SPECIAL GK पढ़ रहे हैं, यूपी से रिलेटेड है, तो यहाँ पे नो डाउट हम लोग जाएंगे यहाँ पे कहाँ पे, ऑप्शन ए पे, कि भारत में सर्वाधिक पशुधन वाला जो राज्य है वह उत्तर प्रदेश है, यूपी है। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या इलेवन पे। इलेवन नंबर क्वेश्चन कहता है कि दुग्ध उत्पादन में वृद्धि हेतु उत्तर प्रदेश में ऑपरेशन फ्लड का पहला चरण कब प्रारंभ किया गया? यूपी में दूध का उत्पादन में वृद्धि हो, बढ़ोतरी हो, इसके लिए ऑपरेशन फ्लड का जो पहला चरण है, पहला फेज जो है, उसे कब शुरू किया गया? तो किया गया था 1982 में, उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है, 1982 में इसका पहला चरण जो है उत्तर प्रदेश में प्रारंभ हुआ था। चलिए आगे देखिए, अगला प्रश्न कहता है प्रश्न संख्या बारह, देश की कुल कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में स्थित है? देखिए कृषि योग्य जो भूमि है पूरे भारत में, उसका कितना परसेंट भूमि जो है वह उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो अगर ध्यान से आप देखेंगे तो आपको रिकॉल होगा चीजों को जो आपने पहले पढ़ा है कि देश की कुल कृषि योग्य भूमि का जो ट्वेंटी फीसदी यानी ट्वेंटी परसेंट जो भूमि है वो कहाँ पे है? वो आपका उत्तर प्रदेश में है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन डी जो है सही जवाब है, ठीक है। देश की कुल कृषि योग्य भूमि का ट्वेंटी परसेंट जो है भूमि वो उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। चलिए आगे देखिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तेरह, अमरूद उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा प्रसिद्ध है? यानी कि वह कौन सा पेयर है जो कि फेमस है अमरूद के उत्पादन के लिए, गुआवा के उत्पादन के लिए? आगरा, इलाहाबाद, जिसको कि अभी प्रयाग के तौर पे जाना जाता है, या इलाहाबाद कानपुर, इलाहाबाद इटावा या आगरा लखनऊ। कौन सा वो पेयर है, कौन सा वो दो जिला है जहां पे अमरूद का उत्पादन होता है? तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा आगरा और इलाहाबाद। ठीक है, आगरा और इलाहाबाद में अमरूद का उत्पादन अधिक होता है उत्तर प्रदेश में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चौदह की तरफ। निम्नलिखित जोड़े में से किसमें उत्तर प्रदेश संपूर्ण देश में अग्रणी है? देखिए, कहने का मतलब क्या है कि वह कौन सा पेयर है, कौन सा ऑप्शन है जो कि दर्शाता है कि उत्तर प्रदेश इन सभी चीजों में भारत में पहले स्थान पे आता है, अग्रणी है। ठीक है, तो देखिए ध्यान से, अगर आप ऑप्शन को ध्यान से देखेंगे तो आप इजीली फाइंड आउट कर पाएंगे सही आंसर को। तो ऑप्शन को देखिए, क्योंकि एक दो आपको तो पता है, उससे आप आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं सही आंसर को। तो देखिए, आप लोगों ने देखा गन्ना में पहला है, गेहूं में पहला है। तो देखिए गन्ना और गेहूं यहां भी है, ठीक है, गन्ना और गेहूं यहां भी है, ठीक है, यहां भी है, सभी में है। तो यहां से हमें तो आंसर नहीं मिला। उसके बाद, ठीक है, उसके बाद और देखिए आलू, देखिए देखिए एक चीज और मैं बताऊं कि आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है, शिमला में। इस चीज को आप मेंशन कीजिएगा। ठीक है, जो चीजें इंपॉर्टेंट होगी वो हम करते चलेंगे। दाल में भी है, तो गेहूं, गन्ना, दाल और आलू, इन सभी के उत्पादन में जो अग्रणी है वो राज्य कौन सा है, उत्तर प्रदेश है। ठीक है, उत्तर प्रदेश संपूर्ण देश में अग्रणी जो है गेहूं में है, गन्ना में है, दाल में है और आलू में है। तो यहाँ पे आपका सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा बी। ठीक है, ध्यान से देखिएगा और रिकॉल कीजिएगा, पढ़ें उन सभी चीजों को। उत्तर प्रदेश में सरसों की कृषि किस मौसम की उपज है? देखिए उत्तर प्रदेश में जो सरसों की खेती होती है वह कौन से मौसम की उपज है? रबी, खरीफ या ये दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा? यहाँ पे जो सही जवाब रहेगा वो क्या रहेगा, थोड़ा आप सब भी कोशिश कीजिए। ठीक है, सिर्फ आंसर देख के नहीं, आप लोग भी साथ में कोशिश करते चलिए, जिससे कि आपका भी पढ़ा हुआ जो है क्या हो, आपका रिकॉल हो जाए। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे सही आंसर जो रहेगा आपका वो रहेगा रबी। ठीक है, उत्तर प्रदेश में सरसों की जो कृषि है वह किस मौसम की उपज है, रबी की। देखिए रबी जो है यह उत्तर भारत में होता है जनरली, और ये अक्टूबर से नवंबर के माह में बोई जाती है और ये जो फसल है इसकी कटाई जो है फेब टू मार्च के बीच कर ली जाती है, ठीक है। रबी फसल वो फसल होती है जो कि जनरली उत्तर प्रदेश देख ही रहे हैं आप यहाँ, साथ ही साथ उत्तर भारत में हो, होती है, ठीक है, जो कि आपका अक्टूबर नवंबर के महीने में बोया जाता है और फरवरी और मार्च के महीने में इसकी क्या होती है, कटाई कर ली जाती है, ठीक है। अगर कुछ इसके उदाहरण हम देखें तो इसके अंतर्गत जो आता है, जौ आता है, चना आता है, मसूर आता है, मटर आता है, सरसों आता है, है ना, ये सभी जो है, आलू भी अब रबी में ही आता है, ठीक है। तो ये सभी जो हैं रबी फसल है, ठीक है, रबी फसल है। अगर वहीं आपसे खरीफ के बारे में पूछा जाए, खरीफ फसल क्या होता है, खरीफ फसल कितने लोगों को पता है? अगर पता है तो कमेंट कीजिए फटाफट। खरीफ फसल किसे कहते हैं, खरीफ फसल कब बोई जाती है? तो देखिए ध्यान दीजिएगा, खरीफ फसल जो कब बोई जाती है भाई, चलिए कोशिश आपको करनी है, आती है तो ठीक है, नहीं आती है तो यहाँ से सीखना है। देखिए खरीफ फसल जो है इसको बोते समय अधिक तापमान और आर्द्रता और पकते समय शुष्क वातावरण की आवश्यकता होती है। तो उत्तर भारत में अगर इसको देखा जाए खरीफ को, तो जून और जुलाई के बीच में बोया जाता है और अक्टूबर के आसपास इसको काटा जाता है, ठीक है, काटा जाता है। अगर यहाँ पे खरीफ का मतलब आप समझेंगे तो खरीफ क्या है, एक अरबी भाषा है, ठीक है, क्या है, एक अरबी भाषा है जिसका मतलब होता है पतझड़, पतझड़, ठीक है। अगर हम देखें कुछ इसके अंतर्गत फसलों के बारे में तो धान है, मक्का है, ज्वार है, बाजरा है, मूंग है, मूंगफली है, गन्ना है, सोयाबीन है, तुअर है, जूट है, कपास है, ये सभी जो आते हैं आपके खरीफ फसल के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या 16 की तरफ। तो ये रहा आपके स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश में केला उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? वह कौन सा जिला है उत्तर प्रदेश का जहां पर केला का सबसे अधिक उत्पादन होता है? देखिए फटाफट देखिए, तो वाराणसी भी केले के लिए प्रसिद्ध है, इलाहाबाद भी है, गोरखपुर भी है, है ना। तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी। ये सभी जो जिले हैं उत्तर प्रदेश का एक केले के लिए प्रसिद्ध है, यहाँ पे सबसे ज्यादा केले होते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कह सकते कि सिर्फ वाराणसी में ही होता है, इलाहाबाद में नहीं होता। तो ये तीनों राज्य, तीनों, तीनों जो जिले हैं यहाँ पे केले की अच्छी उत्पादन होती है। अब देखिए अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 17, उत्तर प्रदेश राज्य के किन क्षेत्रों में आम की फसल बड़े पैमाने पर होती है? उत्तर प्रदेश का वह कौन सा क्षेत्र है जहां पर आम की फसल जो है बड़े लार्ज स्केल पर होती है?
देखिए और कोशिश कीजिए क्या आपको इसका आंसर आता है या नहीं आता है। तो यहाँ पे जो सही आंसर जो रहेगा आपका वो रहेगा मध्यवर्ती क्षेत्र और पश्चिमी क्षेत्र। इन दोनों क्षेत्रों में प्रमुख तौर पे क्या होता है, आम का फसल होता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या अठारह। अठारह नंबर क्या कह रहा है, उत्तर प्रदेश राज्य दुग्ध परिषद की स्थापना कब हुई? देखिए अगर सेशन आपको पसंद आ रहा है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपका जो एक लाइक और शेयर होता है वो हमें काफ़ी मोटिवेशन देता है, काफ़ी मोटिवेट करता है, एनर्जेटिक फील करवाता है, जिससे कि आपके लिए और इस तरह के सेशन रेगुलर बेसिस पे आती रहती है। चलिए तो 18 का यहाँ पे सही आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, 1976। उत्तर प्रदेश राज्य दुग्ध परिषद की जो स्थापना हुई थी 1976 में हुई थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 19 पे। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस प्रकार के फलों का उत्पादन होता है? अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ना पीसीएस में पूछा है, यूपी पीसीएस में। उष्ण जलवायु वाले, शीतोष्ण जलवायु वाले, शुष्क जलवायु वाले या सम शीतोष्ण जलवायु वाले, उत्तर प्रदेश में किस प्रकार के फलों का उत्पादन होता है? क्या पता है आपको? तो होता है उष्ण। ठीक है, उष्ण जलवायु वाले जो फल हैं उसका उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या 20 को देखिए। उत्तर प्रदेश के किस जिले में संतरा उगाया जाता है? संतरा है ना, ऑरेंज। कौन सा जिला है जहां पे होता है? उत्तर प्रदेश का वह जिला बताना है जहां पे संतरे का उत्पादन होता है, संतरे उगाए जाते हैं। तो होगा आपका सहारनपुर। याद रखिएगा, स से संतरा और स से सहारनपुर, दोनों को रिलेट कर सकते हैं आप, है ना। ऑप्शन यहाँ पे बी आपका सही रहेगा। चलिए प्रश्न संख्या 21 पे चलते हैं। प्रश्न संख्या 21 देखिए, उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र के जिलों में हल्दी एवं अदरक की खेती विशेष रूप से की जाती है? देखिए वैसे तो जनरली खाने पीने के लिए सब लोग करते हैं, सब जगह होती है, लेकिन विशेष रूप से अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जहां पर हल्दी और अदरक की खेती की जाती है? तराई क्षेत्र, बुंदेलखंड, पूर्वी क्षेत्र या भावर क्षेत्र? तो यहाँ पे सही होगा आपका बुंदेलखंड। ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा। उम्मीद करता हूं आप सभी का आंसर सही हो रहा होगा, है ना, क्योंकि काफी आसान है लेकिन इंपॉर्टेंट प्रश्न है सभी। चलिए प्रश्न संख्या 22 देखिए, निम्न में से किस स्थान पर पशु चारा बैंक कार्यरत है? उत्तर प्रदेश में पशु चारा बैंक कहाँ पे कार्यरत है? झांसी में है, इज्जत नगर में है, अमेठी में है या गोरखपुर में? हमने आपको बताया था इज्जत नगर में क्या है, पक्षी अनुसंधान संस्थान है ना। चलिए यहाँ पे देखिए 22 नंबर का सही आंसर जो रहेगा वो झांसी रहेगा, पशु चारा बैंक झांसी।
प्रश्न संख्या तेईस कहता है कि सहकारी क्षेत्र के अंतर्गत दुग्ध उत्पादकों को उनके बीच प्रतिस्पर्धा करने एवं उनके अच्छे किस्म के दुधारू पशुओं को रखने हेतु उत्प्रेरित करने के लिए राज्य में कौन सी योजना चलाई जा रही है? तो आपके ऑप्शंस हैं दुग्ध ग्राम योजना, डेयरी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, गोकुल पुरस्कार योजना या दुग्ध पुरस्कार योजना। कौन सा यहाँ पे ऑप्शन जो है वह सही होगा? तो अगर यहाँ पे आप जानना चाहते हैं कि सहकारी क्षेत्र के अंतर्गत दूध उत्पादक के बीच में प्रतिस्पर्धा करने और अच्छे किस्म के दुधारू पशुओं को रखने, साथ ही साथ अच्छे जिससे कि मिल्क का प्रोडक्शन बढ़ सके, इसके लिए जो एक योजना चलाई जा रही है वो है आपका गोकुल पुरस्कार योजना। ऑप्शन यहाँ पे सी जो है ना वो सही होगा। चलिए आगे देखिए प्रश्न संख्या 24, उत्तर प्रदेश में मत्स्य विभाग की स्थापना कब की गई? उत्तर प्रदेश में मत्स्य विभाग की जो स्थापना है वह कौन से वर्ष किया गया? साठ, छियासठ, चौसठ या बासठ? तो ये किया गया फ्रेंड्स उन्नीस सौ छियासठ में, छियासठ में किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे बी आपका सही रहेगा, ठीक है। प्रश्न संख्या 25 देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको इस तरह का क्वेश्चन जो है पीसीएस में देखने को मिल जाता है कि निम्न में से कौन सा सत्य है। पहला कह रहा है स्टेटमेंट, उत्तर प्रदेश के हापुड़, लखनऊ, वाराणसी तथा सहारनपुर में कृषि पार्क की स्थापना की गई है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है उत्तर प्रदेश राज्य के नोएडा में एक फूड पार्क की स्थापना की जा रही है। तीसरा कहता है कि लखनऊ स्थित बायोटेक पार्क के तत्वावधान में जटरोफा, जिसको रतन जोत भी कहा जाता है, इसकी कृषि आरंभ की गई है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन है, कौन सा स्टेटमेंट है जो कि सही है? तो देखिए उत्तर प्रदेश के हापुड़, लखनऊ, वाराणसी और सहारनपुर में कृषि पार्क की स्थापना की गई है, ये तो बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश के नोएडा में फूड पार्क की स्थापना, ये भी बिल्कुल सही है। और लखनऊ स्थित बायोटेक पार्क है, इसके तत्वावधान में जटरोफा जो कि रतन जोत है, इसकी कृषि आरंभ की गई है, जिससे कि फ्यूल के तौर पे इसको अल्टरनेट तौर पे यूज किया जाए और जिससे कि पॉल्यूशन को कम किया जा सके। तो इस वजह से इसका जटरोफा का भी उत्पादन और कृषि आरंभ की गई है। तो यहाँ पे सही आंसर जो रहेगा ऑप्शन डी रहेगा, क्योंकि सभी स्टेटमेंट जो है वह सही है। तो इस तरह से जो 25 क्वेश्चन थे यूपी से रिलेटेड कंप्लीट होते हैं और उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने एंजॉय किया सेशन को और मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके सही हुए होंगे, क्योंकि यहाँ पे आप एक तरह से रिवीजन कर रहे थे आपने जो पढ़ा है उसे। तो अगर आप हमारे चैनल पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और जो आपको घंटी दिखता है ना, घंटी जो दिखता है इसे आपको क्या करना है, दबा देना है, जिससे कि सब नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, और वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और कोई अगर कमी रहती है तो आप हमें कमेंट करके बिल्कुल बताइए, ठीक है, आपका वेलकम है। तो इस तरह से हम यहाँ पे सेशन को एंड करते हैं और मिलेंगे आप सभी के साथ नेक्स्ट सेशन में। तब तक आप हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.